Instagram blue tick का मतलब क्या है, या आप इससे वेरिफिकेशन बैज या Meta Verified भी कह सकते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम पर बिल्कुल नए हैं then काफ़ी लोगों को इसका मतलब नहीं पता होता, सो don't worry, आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका मतलब बताऊंगा। Instagram Blue Tick कुछ इस तरीके से दिखता है एंड ये यूज़र नेम के आगे अटैच होता है। इंस्टाग्राम Blue Tick का मतलब जानने के लिए हमें पास्ट में जाना पड़ेगा, क्योंकि पास्ट में ही ब्लू टिक की अच्छी वैल्यू थी। आज की डेट में ब्लू टिक की वैल्यू मुझे नहीं लगता कुछ खास है, क्योंकि ब्लू टिक पहले उन्हीं लोगों को मिला करता था जो सेलिब्रिटी होते थे या वेल नोइंग फेस होते थे या जिनके आर्टिकल्स न्यूज़पेपर पर छपा करते थे, उन्हीं को ब्लू टिक मिलता था। लेकिन आज की डेट में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज की डेट में कोई भी ब्लू टिक को बाय कर सकता है। अब अगर आप ब्लू टिक खरीदते हो तो आप सेलिब्रिटी तो नहीं बनोगे, लेकिन यहाँ पर कुछ बेनिफिट इंस्टाग्राम प्रोवाइड करता है। आपका जो अकाउंट है वो ऑथेंटिक हो जाएगा, मतलब लोग आपके अकाउंट पर बिलीव कर सकते हैं, कोई भी ये नहीं कह सकता कि आपका अकाउंट पूरी तरीके से फेक है। दूसरी चीज़, आपके अकाउंट की प्रोटेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, यानी आपके अकाउंट के हैक होने के चांसेस 0% रहेंगे अगर आपने वेरीफाइड टिक लिया हुआ है, ब्लू टिक बाय किया हुआ है। थर्ड, आपको इंस्टाग्राम की तरफ से बहुत ही अच्छा सपोर्ट मिलेगा। अगर आपको कोई भी इंस्टाग्राम में दिक्कत आती है, प्रॉब्लम आती है, then आप इंस्टाग्राम टीम से डायरेक्टली कनेक्ट कर पाओगे अगर आपने ब्लू टिक बाय किया होगा तो। अभी करंटली इंस्टाग्राम ब्लू टिक का प्राइस 699 रुपीज़ पर मंथ चल रहा है। फ्यूचर में ये प्राइस इंक्रीज भी हो सकता है। अगर आप ब्लू टिक बाइंग का प्रोसेस देखना चाहते हो then इस वीडियो को देख सकते हो, इसमें पूरा मैंने गाइड किया हुआ है किस तरीके से आप ब्लू टिक को बाय कर सकते हो। ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ यार कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखना इन्फॉर्मेटिव वीडियो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद एंड स्टे ट्यून्ड।